मूंगफली, जिसे मूंगफली के रूप में भी जाना जाता है, aflatoxin द्वारा संदूषण के लिए अति संवेदनशील होती है, जो कुछ कवक, मुख्य रूप से Aspergillus flavus और Aspergillus parasiticus द्वारा उत्पादित विषाक्त पदार्थों का एक समूह है। ये कवक गर्म और आर्द्र परिस्थितियों में पनपते हैं और कटाई से पहले, भंडारण के दौरान या परिवहन के दौरान भी मूंगफली को संक्रमित कर सकते हैं। aflatoxin संदूषण कई कारणों से एक गंभीर समस्या है। स्वास्थ्य संबंधी खतरे, aflatoxin शक्तिशाली कार्सिनोजन हैं, जिसका अर्थ है कि वे कैंसर का कारण बन सकते हैं। aflatoxin के लंबे समय तक संपर्क को लीवर कैंसर से जोड़ा गया है, खासकर उन क्षेत्रों में जहां मूंगफली एक प्रमुख आहार है। आर्थिक नुकसान, aflatoxin संदूषण मूंगफली के बाजार मूल्य को काफी कम कर सकता है। दूषित मूंगफली को खाद्य प्रोसेसर द्वारा अस्वीकार कर दिया जा सकता है या इसे कीटाणुरहित करने की आवश्यकता हो सकती है, जो एक महंगी प्रक्रिया हो सकती है। खाद्य सुरक्षा, विकासशील देशों में जहां मूंगफली प्रोटीन और कैलोरी का एक महत्वपूर्ण स्रोत है, aflatoxin संदूषण कुपोषण में योगदान कर सकता है। लेकिन डरे नहीं, क्योंकि विज्ञान ने हमें दो महत्वपूर्ण चरणों में इस समस्या से प्रभावी ढंग से निपटने के लिए समाधान प्रदान किए हैं। चरण एक में मूंगफली के बीजों को एक शक्तिशाली सहयोगी ट्राइकोडर्मा विराइड के साथ माइक्रोनाइज्ड कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ उपचारित करना शामिल है। का टीवी चार दशमलव शून्य के नाम से ब्रांडेड यह गतिशील जोड़ी 10 ग्राम प्रति किलोग्राम बीज पर लगाई जाती है। गार्ड चार दशमलव शून्य दस लीटर पानी में एक किलो का उपयोग जूट बैग को डुबाने और सुखाने के लिए किया जाता है। थैलियों को सुखा लें और कटाई के बाद मूंगफली के भंडारण के लिए उनका उपयोग करें।